हेलो दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको समझाने वाला हूं कूलर की मोटर में 3 स्पीड कनेक्शन बारीकी से। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, क्योंकि अगर आप स्किप करोगे तो आपको ये समझ में बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो यहाँ पर मेरे पास है, देखिए दोनों ये रनिंग के वायर हैं और ये स्टार्टिंग का है और ये भी स्टार्टिंग का है, यानी दो स्टार्टिंग और दो रनिंग, और इसमें टोटल है छः वायर। तो ये दो टेपिंग के वायर हैं जो मैंने साठ साठ टर्न पे निकाले, यानी 120 टर्न एक कोयल में लगे हुए हैं, तो मैंने 60 टर्न पे एक टेपिंग निकाला है। अब आपको मैं बताता हूँ यहाँ पर कॉमन, अगर इस तरह से हम कॉमन करते हैं तो मोटर है सीधा चलेगा, एग्जॉस्ट की तरह नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि रनिंग से जो लेफ़्ट साइड में कॉमन करते हैं, स्टार्टिंग का लेफ़्ट साइड में रहेगा तो मोटर है वो सीधा चलेगा। अगर हम राइट साइड में रनिंग से राइट साइड में स्टार्टिंग को लेते हैं तो मोटर है वो उल्टा चलेगा, यानी कि एग्जॉस्ट की तरह मोटर घूमेगा। तो अभी हमको इस तरह से कनेक्शन करना है, यानी कि ये वाली जो ब्लेड है इसका कनेक्शन हमको करना है, तो हमको मोटर को उल्टा घुमाना है, तो ये वाले जो वायर है कॉमन होंगे। तो यहाँ पर हम कॉमन करते हैं तो इस पर हमको ब्लैक वायर लगाना है। तो मैं यहाँ पर ब्लैक वायर ले लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर ब्लैक वायर लगा लिया है और मैं यहाँ पर वायर को जलाया नहीं हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पर वेल्डिंग करता हूँ। आपको अगर आपके पास वेल्डिंग नहीं है तो आपको वायर को जलाना पड़ेगा। और जो दूसरी टेपिंग थी वहाँ पर मैंने रेड वायर लगाया है जो 60 टर्न पे था, 120 टर्न टोटल कॉइल में थे। वहाँ पर मैंने 20 से 60 टर्न पर एक टेपिंग निकाल ली थी, वहाँ पर मैंने रेड वायर को लगा दिया है। और अब हम वाइट वायर है उस पर जो दूसरा कॉइल का सेट है उसमें भी 60 टन पे टेपिंग है, तो वहाँ पर हमको इस वाइट वायर को लगाना है। उसमें भी 120 टन है, स्टार्टिंग में 120 टन कंप्लीट है, तो मैंने 20 से निकाल लिए थे 60 टन पर। दूसरी कॉइल में मैंने 60 टन पर ये टेपिंग निकाली है। तो ये हो गई स्पीड स्लो और हाई, मीडियम और स्लो और हाई ब्लैक पे रहेगा, क्योंकि जब ब्लैक पर सप्लाई आएगी तो फुल स्पीड से चलेगा, जब रेड पर आएगी तो थोड़ा कम चलेगा और वाइट पर आएगा तो थोड़ा और कम चलेगा, क्योंकि रनिंग में वोल्टेज है वो कम होंगे। और ब्लू वायर मैंने लगाया है रनिंग पर और इसमें एक मैंने कंडेंसर का वायर भी जोड़ दिया है। ये देखिए ब्लू वायर और एक कंडेंसर का वायर जो रनिंग पे लगाया है मैंने। और अब स्टार्टिंग पे लगाना है एक वायर, क्योंकि कंडेंसर हमेशा रनिंग और स्टार्टिंग के सीरीज में जुड़ता है, तो इसलिए हम एक वायर स्टार्टिंग का लेंगे। तो रनिंग पे हमने कंडेंसर का वायर लगा दिया था और अब स्टार्टिंग पर भी हम लगा देते हैं। इस तरह से हम स्टार्टिंग पर भी वायर है वो लगा चुके हैं। अब आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ मैं। ब्लैक वायर हमने कॉमन किया है क्योंकि जब ब्लैक पर सप्लाई देंगे, एक तो ब्लू पर देना है, एक ब्लैक पर देंगे तब फुल स्पीड से चलेगा। जब वाइट पर हम सप्लाई देंगे, ब्लू और वाइट पर देंगे तो मोटर है बहुत ही धीरे चलेगा और रेड पर देंगे तो थोड़ा उससे तेज़ चलेगा क्योंकि उसे वोल्टेज रनिंग में कम मिलेंगे। तो ये बिल्कुल सिंपल कनेक्शन है, 3 स्पीड कनेक्शन बिल्कुल सिंपल है। आप किसी भी मोटर को 1440 की जो मोटर है आप इस तरह से कनेक्शन कर सकते हो उसका 3 स्पीड, और बिल्कुल सिंपल, आपको अलग से कोई भी कोयल नहीं डालनी पड़ेगी। और सीरीज में कंडेंसर जोड़ने के लिए आपको ब्लू वायर पर से एक वायर लेना है और एक स्टार्टिंग से लेना है, यानी कि ब्लू जो रनिंग पे लगा है और एक स्टार्टिंग पे लगा है, इसमें इनके बीच में हमको सीरीज में कनेक्शन ये कंडेंसर जोड़ना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट।